इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने tv को Keyboard and Mouse से कैसे चला सकते हो, Keyboard and Mouse से कैसे कनेक्ट कर सकते हो और Keyboard and Mouse की हेल्प से ही आप अपने tv को कैसे ऑपरेट कर सकते हो। अगर आपका रिमोट खो भी जाता है दोस्तों तो आप इजीली अपने tv को अपने Keyboard and Mouse की हेल्प से ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है हमारा माउस और हम अपने android tv को अपने माउस और Keyboard की हेल्प से ऑपरेट कर रहे हैं। यहाँ पर हम अपने Keyboard में अगर हम कुछ एरो प्रेस कर रहे हैं ऊपर नीचे तो ये ऊपर नीचे हो रहा है। और वही अगर टाइपिंग भी करना हो तो टाइपिंग भी हम ईजिली कर सकते हैं। वही अगर हम चाहें तो माउस की हेल्प से भी हम ऑपरेट कर सकते हैं, जैसे स्क्रॉल कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं, किसी भी एप्लीकेशन को हम सेलेक्ट कर सकते हैं। और कनेक्ट करने का सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि मैंने इस एप्लीकेशन को ओपन किया, अगर हमें बैक जाना होगा तो हमें कैसे करना है, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ गाइस, अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे हम अपने tv के साथ Keyboard and Mouse को कनेक्ट किए हैं, इसका सारा प्रोसेस हम आपको बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए गाइस, सबसे पहले हम आपको क्या हम आपको बताते हैं कि अगर हम किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो हमें माउस का लेफ्ट वाला लेफ्ट वाला बटन जो है हमें क्लिक करना होता है। लेकिन अगर हमें बैक जाना है तो हम राइट वाला बटन जो है उस पर उसको हम क्लिक करेंगे तो बैक चले जाएंगे। ठीक है, जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पर आपको बता देते हैं, किसी भी एप्लीकेशन को अगर हम ओपन करते हैं, जैसे यहाँ पर यूट्यूब को हम ओपन करते हैं ये वीडियो, लेकिन मुझे ये वीडियो नहीं देखना है तो हम राइट क्लिक वाला हम प्रेस करेंगे। जैसे हम दोस्तों राइट क्लिक वाला प्रेस करते हैं तो ये हमारा tv जो है अपने आप बैक मोड में चला जाएगा। गाइज कुछ दिन हो गए मुझे tv को इस्तेमाल किए, इसलिए जब हम इसको ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर सारे एप्लीकेशन अपने आप अपडेट हो रहा है, यहाँ पर डाउनलोडिंग करके लिखा रहा है, इसलिए थोड़ा सा हम हमें tv को चलाने में प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे कभी कभार tv हैंग जैसा हो रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये सारा कुछ नीचे का अपडेट हो चुका है। ओके बटन जैसे हम रिमोट में प्रेस करते हैं तो लेफ्ट वाला बटन को हम प्रेस करेंगे तो ये हमारा ओके कहलाएगा, राइट वाला बटन अगर हम प्रेस करेंगे तो एक स्टेप बैक चला जाएगा। वही अगर हम एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हैं, किसी भी एप्लीकेशन के पास जाना चाहते हैं तो एरो की हेल्प से हम ऊपर नीचे और हॉरिजॉन्टल वर्टिकल की हेल्प से हम ऊपर नीचे कर सकते हैं और एरो की हेल्प से राइट लेफ्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर हमें कुछ टाइप करना हो तो उसको भी हम इजीली टाइप कर सकते हैं। अब मेन टॉपिक पे आते हैं कि हमने इसको कनेक्ट कैसे किया हुआ है। तो इसके लिए हमें चलना होगा हमारे tv के थोड़ा सा एकदम पास, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है एक ये Keyboard, नॉर्मली Keyboard है, जैसे हमने इसको ढाई सौ रुपये में ख़रीदा हुआ है। और ये रहा माउस जो कि डेढ़ सौ रुपये में हमने इसको ख़रीदा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो करंट भी आ रहा है। ठीक है, और इसको हमने कनेक्ट किया हुआ है, हमारे पास है एक यूएसबी हब। अब यूएसबी हब के थ्रू हमने अपने माउस का वायर जो है और अपने Keyboard का वायर हमने यूएसबी हब में कनेक्ट किया हुआ है और यूएसबी हब का जो वायर है वो हमने अपने android tv के साथ कनेक्ट किया हुआ है।
अगर आपके पास कोई android tv है जिसमें एक ही यूएसबी पोर्ट लगाने का ऑप्शन है तो आपको यूएसबी हब लगाने की आवश्यकता पड़ सकती है, अदरवाइज़ आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसको लगाने की। ठीक है, तो चलिए हम फाइनली बताते हैं कि हमने इसको कैसे Connect किया हुआ है। तो दोस्तों ये रहा हमारा यूएसबी हब, इसी के हेल्प से हम हमने Connect किया हुआ था। इसमें देख सकते हो ये यूएसबी लगाने का ऑप्शन मिलता है। अब यही वायर जो है हमारे android tv में जाके Connect हो जाता है और इसके अंदर जो कि इसके अंदर हमारा Keyboard का वायर Connect होगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये हमारा Keyboard का वायर है कुछ इस तरह से, और इसको हम यहाँ पर Connect करेंगे। और ये दोस्तों हमारा माउस का वायर है, तो इसको भी हम यहाँ पर Connect कर देंगे। अब जैसे ही ये यूएसबी हब का वायर हम Connect करेंगे तो इसमें ब्लू कलर का लाइट जलना शुरू हो जाएगा। आपको मैं दिखाता हूँ और बताता हूँ और ये भी बताते हैं कि कैसे हमें Connect करना है। तो ये हम अपने tv को करते हैं थोड़ा सा साइड में, और हमारे tv के पीछे साइड में देख पा रहे हो बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं Connect करने के लिए। जैसे कि ये तीनों ऑप्शन हैं कि हम अपने tv को डीटीएच से Connect कर सकते हैं, इसको हम डायरेक्ट एंटीना से Connect कर सकते हैं, एचडीएमआई का ऑप्शन है, और उसके नीचे है लैन का ऑप्शन, और लैन के नीचे दिया गया है हमें यूएसबी का ऑप्शन। ये हमारा यूएसबी हब का वायर है, इसको हमें सिंपली यहाँ पर Connect कर देना है। अब यहाँ पर देख पा रहे हो जैसे हमने Connect किया तो ये हमारे यूएसबी हब में ये ब्लू लाइट जलना शुरू हो गया है। अब हम करते हैं tv को फिर से साइड में, और यहाँ पर आप देख सकते हो ब्लू लाइट जल रहा है और हमारे Keyboard में भी करंट आ गया है। अब अब देख सकते हो हमारे Keyboard में भी करंट आ गया है। यहाँ पर ग्रीन एक लाइट जल रहा होगा और हमारे माउस में भी लाइट जलना शुरू हो गया है। बस इतना ही काम करना है, इसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना है। अब सीधा तैयार हो जाना है हमें अपने tv को ऑपरेट करने के लिए। अगर हम Keyboard का नीचे वाला बटन प्रेस करते हैं तो देख सकते हो ये ऊपर नीचे हो रहा है, आपको सारा कुछ यहाँ पर देख दिख रहा है। राइट लेफ्ट ये, ये भी कर सकते हैं। हम माउस की भी हेल्प से हम कुछ भी ऑपरेट कर पा रहे हैं। जैसे यहाँ पर नेटफ्लिक्स ओपन करना है तो नेटफ्लिक्स पे हम क्लिक करते हैं तो नेटफ्लिक्स जो है ओपन हो रहा है। ठीक है, तो बहुत सिंपल है, इसके लिए हमें कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस Keyboard और Mouse को यूएसबी हब के माध्यम से हमें Connect कर लेना है और इस्तेमाल करना है। अब कई लोग कहेंगे कि हमारे tv में Connect नहीं हो रहा है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि आपका tv कौन सा है। तो I hope कि ये वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।